Vande Mataram, Bharat माता की जय। आप सबका आज स्वागत है। देखिए, हम आजादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ मना रहे हैं और इस पावन अवसर पर दिल्ली सरकार ने देश भक्ति कार्यक्रम का आयोजन किया है और मेरा टॉपिक भी यही है, देश भक्ति पाठ्यक्रम। अभी तक हम सभी विषय पढ़ाते रहे, हिंदी पढ़ाई, english पढ़ाई, साइंस है, सामाजिक है, लेकिन लेकिन हम देश भक्ति नहीं पढ़ा सके। आप कहेंगे कि इसकी क्या जरूरत है, ये तो बच्चों में होती ही है, हम सब देशभक्त हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। आज बहुत ज्यादा जो है बच्चे कंफ्यूजन में हैं कि हम एक देशभक्त कैसे बने, हम कैसे देश भक्ति निभा सकते हैं। तो इसके लिए मैं दिल्ली सरकार की, और मैं नहीं सभी टीचर्स दिल्ली सरकार के हम बहुत आभारी हैं, जिन्होंने ना केवल ना केवल जिन्होंने देश भक्ति का मार्ग प्रशस्त किया है, अपितु सब जगह सबके हृदय में भारत के प्रति गौरव की भावना को और निखारा है। देखिए, इससे पहले क्या होता था, छब्बीस जनवरी, पंद्रह अगस्त, हम केवल जो है जाकर क्या करते थे कि सभी झंडा जो है फहरा लिया, देश भक्ति के गीत गा लिए और उसके बाद अगले दिन फिर से रूटीन वर्क शुरू हो जाता था। यही होता था ना। तो बच्चे भी जो है कंफ्यूजन में आ जाते हैं कई बार कि भाई अब हम क्या करें, अब हम हमारे लिए क्या है, अब हमें जाकर बॉर्डर पर लड़ाई तो करनी नहीं है। तो ऐसे में ये देश भक्ति पाठ्यक्रम एक मील का पत्थर साबित हुआ है। ये ना केवल हम सबके विद्यार्थियों के सबके कंफ्यूजन को दूर करेगा, उनके डाउट्स को दूर करेगा, बल्कि उन्हें एक सच्चा देशभक्त बनाएगा। पहले भी इंजीनियर थे, पहले भी डॉक्टर थे, लेकिन इस पाठ्यक्रम के आने के बाद, इसको पढ़ने के बाद अब सही अर्थों में एक सच्चा इंजीनियर बनेगा, एक बालक सच्चा जो है वकील बनेगा। और कहूं क्योंकि आज का ही बालक कल का नेता है, एक सच्चा व ईमानदार नेता बनेगा। देश भक्ति का नाम देश की मिट्टी से, देश के लोगों से, देश के पेड़ पौधों से जुड़ने का नाम है। यही एक सच्ची देश भक्ति है। अब जो है देखिए, आप सबको पता है, पहले तो बुक्स बहुत आती थी, बहुत पढ़ते थे, लेकिन आज का जो टाइम है कंप्यूटराइज हो गया है, अब ई बुक्स आने लगी हैं।
हर जगह इंटरनेट का टाइम है, तो ऐसे में ऐसे में जो ये देश भक्ति पाठ्यक्रम है ये बच्चों को न केवल एक सच्चा देशभक्त बनाएगा बल्कि भारत को तरक्की के रास्ते पर लेकर जाएगा। और जो है अब हम ये भी बताएंगे कि क्लासरूम में कैसे देश भक्ति का जो है हम शुरुआत करेंगे, क्योंकि यह सभी दिल्ली के सभी स्कूलों में जो है देश भक्ति का परचम लहरा रहा है। बहुत गर्व की बात है। इसके अंदर देखिए, सबसे पहले तो हमें ये देखना है, हमें अपने कर्तव्यों का पालन करना है। अब बच्चे जो है ये समझेंगे कि देश भक्ति से हम क्या समझते हैं। अब करते क्या है, कई बार जगह जगह लाइट्स खुली रहती हैं, पानी बह रहा है तो बह रहा है, नहीं भाई देखिए ऐसे तो काम नहीं चलेगा। तो सभी बच्चे इस कार्यक्रम के बाद उनको यह पता चलेगा कि यदि कहीं भी हमारे नेचुरल रिसोर्सेज का या हमारे जो आर्टिफिशियल रिसोर्सेज हैं उनका यदि दुरुपयोग हो रहा है तो वो ना करें। ये बात आपको याद रखनी है। हमें रेड लाइट क्रॉस नहीं करनी, जगह जगह थूकना नहीं है, कर देते हैं ना कई बार ऐसे। और यदि कहीं गए हैं तो बस में से बाहर कागज फेंक रहे हैं, तो ये सब हमें नहीं करना। तो आप सबको ये पता चलना चाहिए कि अब ये सब चीजें हमारी देश भक्ति कार्यक्रम के अंतर्गत ही आ रही हैं। अब हम चलेंगे क्लासरूम के अंदर। देखिए देश भक्ति की क्लास कैसे लगेगी, ठीक है, तो हम वो सीखेंगे। सबसे पहले तो हम देश भक्ति पर जो है पांच मिनट के लिए ध्यान करेंगे। ध्यान करना बहुत जरूरी है। और उसके बाद देखिए क्या होगा। देश भक्ति के ध्यान के बाद जो है टीचर और स्टूडेंट्स आपस में डिस्कस करेंगे। कुछ भी पॉइंट ले सकते हैं कि देश भक्ति से प्रेम का क्या अर्थ है, सम्मान व प्रेम में क्या अंतर है, हमारी ड्यूटीज क्या हैं, कुछ भी हम टॉपिक लेके वो डिस्कस कर सकते हैं। उसके डिस्कशन के बाद जो है बच्चे क्या करेंगे, डिबेट भी कर सकते हैं। घर पर वही मेन पॉइंट्स जाकर अपने पेरेंट्स के साथ, अपने आस पड़ोस वालों के साथ डिस्कस करेंगे। और डिस्कस करने के बाद फिर वो क्या करेंगे, जो देश भक्ति जो डायरी है उस पर वो बच्चे अपने विचार लिखेंगे और अगले दिन टीचर को दिखाएंगे। बिल्कुल दिखाना चाहिए टीचर को, इससे बच्चे जो है मोटिवेट हो जाएंगे। तो और भी काम हो सकता है, सेमिनार भी होंगे जगह जगह। बेसिकली ये एक एक्टिविटी बेस्ड प्रोग्राम है जिसमें तरह तरह की एक्टिविटी करवाई जाएंगी। आगे और भी इसका फैलाव होगा। और बहुत ही हर्ष का विषय है कि दिल्ली सरकार ने इस पर सभी बच्चों के लिए एक बुक का जो है उन्होंने लॉन्च की है। मैं आपको अभी जो है वो बुक भी दिखाती हूँ। ये हमारी पुस्तक का नाम है हमारे देशभक्त क्रांतिकारी।
इस किताब के अंदर सौ देशभक्तों की कहानियां हैं, उनकी शहादत का वर्णन है। हर बच्चा जब ये किताब पढ़ेगा तो उसे पता चलेगा कि जो आजादी हमें मिली है कितने प्रयासों से मिली है और अब हमें इसे कैसे मेंटेन करना है। ये नहीं कि हमें बॉर्डर पे जाके लड़ाई करनी है, नहीं, हमें नित्य प्रति अपने आदर्शों का पालन करना है, हमें बड़ों का सम्मान करना है जो और हमें अनुशासन में रहना है। भाई यही तो देशभक्ति है। तो इसी तरीके से हम एक सच्चे देशभक्त बन सकते हैं। अब वह दिन दूर नहीं जब न केवल पूरी दिल्ली में बल्कि पूरे भारतवर्ष में यह देशभक्ति का डंका बजेगा और हर बच्चा एक देशभक्त ही बनकर निकलेगा। सही अर्थों में तरक्की होगी। और एक बात मैं और कहूंगी आपको कि देशभक्ति का सही अर्थ क्या है, मायने क्या है, किसे कहते हैं देशभक्ति। जब देशभक्ति के गीत सुन हमारे रोंगटे खड़े होने लगे और वीरों के शहादत पर जब अश्रुधार बहने लगे और बड़े पर्वतों पर जो हमेशा बर्फ से ढके रहते हैं, जहां हड्डियां तक गल जाती हैं, वहां पर हमारे जवानों को खड़ा हुआ देखकर जब जब हमारा सिर श्रद्धा से झुक जाए तो बच्चों सोच लेना यही सच्ची देशभक्ति कहलाती है। और हम सब अपने देशभक्तों के सामने सहृदय नमन करते हैं। और यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अवश्य करेंगे। तो इन सब शब्दों के साथ मैं एक बार फिर सबसे आपको कहूंगी, आप सब मेरे साथ मिलकर कहें, भारत माता की जय, जय हिंद।